नमस्कार दोस्तों, ओ नमस्षिवाए हमारा यूटूब चैनल देव के मुजिक में आप लोगों को तहे दिल से स्वागत करता हूँ सबसे बड़ा पुर्णे और सबसे बड़ा पाप और सदा सच्चा रहना है, जबकि सबसे बड़ा पाप बेइमानी करना या ऐसे कृत्य का समर्थन करना है एक व्यक्ति को हमेशा ऐसे कार्यों में लिप्थ होना चाहिए जो इमानदार और सच्चे हों और उनके हुने की धार्मिक्ता को नुक्सान न पहुंचाए तूम अपने प्रलोभनों को मत सुनो, जब माता पार्वती ने भगवान शिव से सभी कष्टों का कारन पूछा तो भगवान शिव ने पार्वती से कहा कि प्रलोभन ही सभी कष्टों का एक मात कारन है संसार में तीन प्रकार के प्रलोभन होते हैं आपको की वासना, कार्थ है भतिकवाद यह विश्वास की धन और संपत्ती जीवन में सबसे महत्वपून चीजे हैं दो, शरीर की वासना, कार्थ है सुखवाद यह विश्वास के जीवन में किसी भी चीज की तुना में आनन सबसे महत्वपूर्ण है जीवन का गौरव, का अर्थ है हंकार, अपने बारे में बहुत अधिक सोचना ये सोचना कि आप किसी और से बहतर या अधिक महत्वपूर्ण है मनुष्य को एक के बाद एक चीजों के लिए दोड़ने के बजाए कर्म और शरीर के बंधन से मुप्ती पाने के लिए ध्यान और तपस्या का अभ्यास करना चाहिए Lord Shiva Powerful Lessons That Will Change Your Life 3. शक्ति ही सफलता में बाधख है जब माता पारवती ने भगवान शिव से पोचा कि मनुष्य अपने कारियों में असफलत क्यों होता है तो भगवान शिव ने बताया कि आसकती ही सभी समस्याओं का मूल कारण है आसकती और प्रेम ठहराव की ओर ले जाता है और सफलता में बाध़ डालता है जब आप दुनिया के सभी मोह और प्रलोभनों से मुर्थ हो जाते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपके जीवन में सफलता प्राप्त करने से रोग सके अलग होने का एक मात तरीका है कि आप अपने मन को प्रशिक्षित करें और इसे इस मानव रूप की इस्थाइटा को समझें चार अपने कारियों को बुर्धिमानी से चुनें शिव ने पारवती से कहा कि लोगों को कभी भी किसी भी प्रकार की कारवाई में लिप्त या संबद नहीं होना चाहिए जिसमें शब्दों, कारियों और विचारों या मन के माध्यम से पाप शामल हो मनुष्य जो कुछ भी काता है वो उसी का फल है जिसे उसने खुद बोया है उसका भाग्य उसके कारियों का परिनाम है इसलिए एक व्यक्ति को इस बात का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि वे अपने जीवन और कारियों को कैसे चुनते हैं जब माता पार्वती ने भगवान शिर्फ से पोचा कि मनुष्य को आत्म विनाशकारी क्या बनाता है तो भगवान हंसक्से महत्वकूर्ण शिक्षा देते हैं कि जीवन में कभी भी किसी भी चीज की प्रति आसक नहीं होना चाहिए ज्यादा इच्छा न करें क्योंकि इच्छाएं जुनून की ओर ले जाती है और जुनून अंततह आत्म विनाशकारी कारण बन सकता है अवांचेत इच्छाएं मनुष्य को आत्म विनाशकारी बना सकती है 6. समस्या की प्रति आपका द्रिष्टिकों मायने रखता है हमें अपने दिमाग को समस्या के समाधान के बारे में सोचने के लिए पर्याप समय देना चाहिए और सभी पहियों से स्थिती को समझना चाहिए इसलिए शांत रहें और समझ से समस्याओं को दूर करें 7. अहनकार बुद्धी को नश्ट कर देता है जब माता पार्वती ने भगवान शिव से पोचा कि वह क्या है जो मानव बुद्धी को नश्ट कर देता है तो भगवान शिव ने बताया कि अहनकार मानस बुद्धी को नश्ट कर देता है बहुत अधिक अहनकार आपको जिन्दी बनाता है और जब आप जिन्दी होते हैं तो आप दूसरे लोगों की नहीं सुनते हैं या उनकी सलाहले कोई लोग जो आपसे बहतर जानते हैं और शायद अधिक अनुभवी हैं आपका अहनकार संभावित रूप से आपकी सफलता में बाधा बन सकता है और यदि आप किसी भी प्रकार के मार्क दर्शन को अस्वीकार करते रहते हैं तो आप को सकते हैं भगवान शिप हमें अहनकार के बिना जीवन जीने का उबेश नेते हैं क्योंकि अहनकार कहीं नहीं जाता है लेकिन यह आपको स्वयम से दूर ले जाता है लौड शिवा पाउफुल लेसंस तिट विल चेंज यूर लाइफ भगवान शिप से पोचा कि वास्तविक सुप क्या है और किस प्रकार का सुख अधिक समय तक रहता है और क्या नहीं तो भगवान शिप ने बताया कि खुशी से जीना इस बात पर निर्भर करता है कि हम अपने आंतरिक जीवन में कैसे हैं हमारे वचार, भावनाएं, विश्वास और इच्छाएं आध्यात में कायाम हुने का अर्थ है आंतरिक शांती की अमभूती मन की शांती और हुदे में शांती दोनों उन्होंने कहा कि भौतिक सुखर्पकालिक है यदि आप भौतिक वादी नहीं है तो आप जीवन में कुछ भी नहीं हो रहे हैं भगवान शिव की शरीप पर लगी राख इस बात का प्रतीक है कि जीवन में सब कुछ हस्थाई है जब माता पार्वती ने भगवान शिव से पोचा कि एक केंवित मन कैसे हो सकता है तो भगवान शिव ने कहा कि एक व्यक्ति को ध्यान का अभ्यास करना चाहिए वहुखी स्थितियों से निपटने के दौरान एक ध्यानकून विष्टिकोन के साथ वहुए शान्त निमाग से संभालने में सक्षम होगा और विश्य के बारे में वहतर स्पष्टता होगी 10. समय दुनिया की सबसे कीमती चीज है भगवान शिव को महाकालेश्वर के नाम से भी जाना जाता है समय के महान देवता जब माता पार्वती ने भगवान शिव से पोच्छा कि दुनिया की सबसे कीमती चीज क्या है तो भगवान शिव ने बताया कि समय ही समय है दुनिया की सबसे कीमती चीज इसलिए केसी को भी ये कीम्ती चीज देने से पहले बहुत सावधान, चयनात्मक और ब्रेड निश्चरी होना चाहिए मित्रों मैं उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी आपको यह वीडियो पसंद आई हैं तो कमेंट में हर हर मादयों जरूर लिखना सर्थ धन्यवाद